नमस्कार, मेरा नाम लक्ष्मण है, स्वागत करता हूँ नए वीडियो में। इस वीडियो में बात करेंगे 2023 से बैंकों के नियम में काफ़ी सारे बदलाव हो रहे हैं, bank अलग-अलग तरह के अपडेट लेके आ रहे हैं। तो आज हम जानेंगे कि वो कौन-कौन से bank में अभी अपडेट आ चुका है। तो चलिए जानते हैं कि वो कौन-कौन सा bank है जिसमें अभी अपडेट आ चुका है। तो सबसे पहला अपडेट है एचडीएफसी bank की तरफ से। HDFC bank credit card का जो रिवॉर्ड पॉइंट है, क्रेडिट कार्ड के चार्जेस है, उसमें थोड़ा सा इंक्रीज कर दिया गया है। उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, आप पूरा डिस्क्रिप्शन जाके चेकआउट कर सकते हैं। दूसरा जो अपडेट है वो है इंडसइंड bank की तरफ से। इंडसइंड bank 31 मार्च 2023 तक जो जो पैन कार्ड से आधार कार्ड लिंक नहीं किया है, इंडसइंड bank ने ऑफिशियली अपने website पे ये बोला है कि अगर आप लिंक नहीं करते हो तो आपको 20% का टीडीएस चार्ज डिडक्ट हो सकता है। साथ में आपके अकाउंट में कई तरह के जो है रिस्ट्रिक्शंस आपको पेमेंट करने में हो सकते हैं। तो अगर आप इंडसइंड bank के कस्टमर हैं और अभी तक आपने पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक नहीं कराया है तो आप प्लीज़ पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक ज़रूर कर लें। इनकम टैक्स के ऑफिशियल website पे जाके पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक किया जाता है। लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, उस पर क्लिक करके सीधे आप पैन कार्ड से लिंक कैसे करना है वहाँ पे आपको मिल जाएगा। अगला जो अपडेट है वो है एचडीएफसी bank की तरफ से। एचडीएफसी bank ने अपने एफडी इंटरेस्ट रेट को बढ़ाया है। यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है कि अभी जो भी नॉर्मल पर्सन है उनके लिए 7.5% का इंटरेस्ट रेट कर दिया गया है एफडी में, और जो सीनियर सिटीजन है उनके लिए 8% का एफडी इंटरेस्ट रेट कर दिया गया है। अगर आप एचडीएफसी bank में एक साल सात महीने और 22 दिन तक पैसे रखते हैं, नॉर्मल अगर पर्सन है तो आपको 7.5% के अनुसार इंटरेस्ट रेट मिलेगा। और वहीं पे सीनियर सिटीजन है, 60 साल से ज़्यादा उम्र हो गया है, तो वहाँ पे 8% का सालाना ब्याज मिलेगा, एक साल सात महीने 22 दिन रखते हैं तो। तो अभी एचडीएफसी bank में जो पहले इंटरेस्ट रेट रहता था वो काफ़ी कम रहता था, साढ़े पाँच परसेंट का तकरीबन मिलता था, लेकिन अभी देखिए यहाँ पे एक साल पंद्रह मंथ रखते हैं तो यहाँ पे six point one zero percent का जो है इंटरेस्ट रेट आपको मिलेगा। तो इस तरह से यहाँ पे एचडीएफसी bank ने इंटरेस्ट रेट को बढ़ा दिया है, इंक्रीज कर दिया गया है। तो अभी कोई भी अगर आप एचडीएफसी bank में एफडी करते हैं तो आपको थोड़ा सा ज़्यादा इंटरेस्ट रेट देखने को मिलेगा। जो अपडेट है आईडीबीआई bank की तरफ से, आईडीबीआई bank ने ऑफिशियली यहाँ पे एफडी का इंटरेस्ट रेट इंक्रीज किया है। यानी ज़्यादातर देखें तो 2023 में लगभग ज़्यादातर bank ने यहाँ पे एफडी का जो इंटरेस्ट रेट है वो थोड़ा सा यहाँ पे इंक्रीज कर दिया गया है। 0.75 के जो परसेंटेज है वो थोड़ा सा यहाँ पे बढ़ा दिया गया है। IDBI bank, IDFC first bank और एचडीएफसी bank, ये जितने कुछ चुनिंदा bank जो है वो अपने एफडी का इंटरेस्ट रेट थोड़ा सा इंक्रीज किया है 2023 में। अगला जो अपडेट है वो है पीएनबी की तरफ से, यानी पंजाब नेशनल bank में। अगर पंजाब नेशनल bank का अगर आपके पास एटीएम कार्ड है, डेबिट कार्ड है, तो 2023 से 1 जनवरी 2023 में अगर आप पैसा विड्रॉल करने जाएंगे एटीएम मशीन में तो वहाँ पे सबसे पहले आपको अपना जो भी रजिस्टर मोबाइल नंबर होगा उस पर ओटीपी आएगा। ओटीपी डालने के बाद ही एटीएम से पैसा विड्रॉ कर पाएंगे। जी हाँ, पीएनबी के जितने भी एटीएम कार्ड के आप कस्टमर हैं उनके लिए ये विशेष विशेष इन्फॉर्मेशन है कि 1 जनवरी 2023 में अगर आप एटीएम से पैसा विड्रॉ कर रहे हैं तो आपको रजिस्टर मोबाइल नंबर साथ रखना होगा, ताकि जब भी आप पीएनबी के एटीएम में जाएं या फिर पीएनबी का एटीएम कार्ड आप किसी दूसरे एटीएम मशीन को में लगाएं तो वहां पे आपको ओटीपी का रिक्वायरमेंट होगा। ओटीपी आप डालेंगे तब अपने पैसा जो है कैश विड्रॉ कर पाएंगे एटीएम मशीन से। तो दोस्तों ये कुछ अभी अपडेट आना स्टार्ट हो चुका है, बाकी 1 जनवरी 2023 तक अभी और अपडेट आने बाकी हैं। तो जैसे अपडेट आता है मैं आपको अपडेट कर दूंगा। तो उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। ये वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक करिए, चैनल subscribe नहीं किए तो subscribe करके बेल आइकन दबा सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद।